अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ bade ka korma की recipe, जिसको हम बनाने वाले हैं वन के जी की क्वांटिटी में। एकदम देग स्टाइल बनेगा जो शादियों में बनता है, खुशबूदार, दानेदार। जब आप इस रेसिपी को बनाएंगे तो आप इसके फ़ैन हो जाएंगे। लो कॉस्ट रेसिपी है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर चाहिए वन के जी, हमने यहाँ पर bade ka gosht ले लिया है। अच्छे से इसको वॉश कर लेना है। तो ये देखिए इस तरह के हमने पीसेस ले लिए हैं। तो आप इसको अच्छे से पहले वॉश कर लें, उसके बाद हम ले लेंगे एक वेसिल। हम इसको एक खुले बर्तन में बनाने वाले हैं क्योंकि कुकर में इतना अच्छा टेस्ट नहीं आता। अगर आप प्रेशर कुकर में बनाएंगे। और हमने यहाँ पर ले लिया है 200 Gr Oil. Oil को अच्छा गर्म कर लेना है क्योंकि हमें पहले प्याज़ों को फ्राई करना है। तो यहाँ पर हमने 250 ग्राम यानी 250 ग्राम प्याज़ों को बारीक स्लाइसेस में कट कर लिया है। तो इनको कर लेना है हमें गोल्डन फ्राई। तो ये देखिए हमने हल्के से एकदम गोल्डन फ्राई करने हैं। इस तरह से आपको जलाना नहीं है, वरना korma का टेस्ट ख़राब हो जाता है अगर ज़्यादा डार्क प्याज फ्राई हो जाते हैं। तो हमें इसी टाइम पर निकाल लेना है जब तक जब ये येलोइश दिखने लगे, क्योंकि ये अपनी जो हीट में पकते हैं बाद में तो ये डार्क कलर पर आ जाते हैं। तो ये देखिए हमने इसको निकाल लिया, इसको साइड कर देंगे ठंडा होने के लिए और उसी ऑयल में हम गोश्त ऐड कर देंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पर गोश्त ऐड कर दिया है। अब इसको हमें एक से दो मिनट ऑयल के साथ फ्राई कर लेना है ताकि इसकी जो स्मेल है वो निकल जाए। ये देखिए हमने इसको एक मिनट के लिए फ्राई कर लिया है ऑयल के साथ। अब इसमें ऐड करेंगे वन एंड हाफ टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको डालकर भी हम एक से दो मिनट भून लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने गोश्त को अच्छे से भून लिया है। अब इसमें ऐड कर देना है हमें दो तेज़पत्ता और वन टीस्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा जितना आप पसंद करते हो। तो हमने यहाँ पर नमक ऐड कर दिया है और अब ऐड करेंगे दही। तो हमने 150 ग्राम यानी 150 ग्राम दही ले लिया है। थोड़ा सा इसको बीट कर लें यानी फेंट लें। तो हमने दही ऐड कर दिया है, मिक्स करेंगे। अब दही के साथ हमें गोश्त को अच्छे से पका लेना है हाई फ्लेम पर, जब तक कि इसमें जो दही का मॉइस्चर है वो सूख ना जाए। तो हमने इसको पकने के लिए छोड़ दिया है हाई फ्लेम पर। तब तक हम खुशबू वाला मसाला तैयार कर लेते हैं। हमने एक जावित्री का फूल ले लिया है, ये देखिए, और एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, छः हरी इलायची और वन फोर्थ ले लेंगे हम जायफल यानी आधे में से आधा जायफल। तो इन मसालों को हमें कूट लेना है, थोड़ा सा मोट दरदरा सा ही पाउडर बनाना है। तो यहाँ पर मैं इस तरह से इसको कूट लूँगी। तो ये देखिए हमारा ये खुशबू वाला मसाला तैयार हो गया। इससे korma का जो फ्लेवर है वो इतना इन्हेंस हो जाएगा, जब आप इसको डालेंगे तो उसका टेस्ट ही अलग हो जाना है। ये देखिए तो हमने इसको साइड कर देंगे।
तो यहाँ देखिए प्याज भी ठंडे हो चुके हैं। अब एक मिक्सी जार ले लेंगे हम और प्याजों को इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहें हाथों से भी क्रश कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर मिक्सी जार में करूँगी, बस बिना पानी के हमें इसको क्रश कर लेना है। ये देखिए हमने इसको क्रश कर लिया है। तो एक प्लेट में निकाल लेंगे। और यहाँ पर देखिए दही के साथ गोश्त भी अच्छे से भुन चुका है। आप देख सकते हैं जो दही का मॉइस्चर था वो ख़त्म हो चुका है। तो अब इस पॉइंट पर हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। बहुत ही कम मसाले जाएंगे। यहाँ पर हम ऐड करेंगे वन एंड हाफ टी स्पून, डेढ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितनी तीखी खाना पसंद करते हैं इतना कम खाना पसंद करते हो। टू टेबल स्पून धनिया पाउडर। और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमें इसमें एक्स्ट्रा कोई गरम मसाले ऐड नहीं करने हैं, ना ही हमें बादाम ऐड करने हैं। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट यानी लो कॉस्ट है, बट टेस्ट में ये एकदम बेहतरीन। तो ये देखिए हमने मसालों को भी अच्छे से यहाँ पर भून लिया है। अगर आपको हमारे थ्री के जी यानी तीन किलो वाले korma की रेसिपी चाहिए, ये वाली बड़े की सेम रेसिपी है, तो हमारे चैनल पर अपलोड है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आई बटन में भी ऊपर मिल जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप गोश्त अच्छे से मसालों के साथ भुन चुका है। तो इस टाइम पर हमें अच्छे से भून लेना है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे गोश्त को गलने के लिए। तो मसाले डालकर भी आप अच्छे से भूनिएगा, तभी korma में अच्छा वाला टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर मैं चार ग्लास पानी ऐड करूँगी, क्योंकि हम जितना korma को अच्छे से भूनते हैं तभी उसमें एकदम बढ़िया वाला टेस्ट आता है। अगर हम भूनेंगे नहीं तो उसमें मसालों की स्मेल आती रहेगी और korma अच्छा नहीं बनेगा। तो ये देखिए हमने पानी ऐड कर दिया इसमें चार गिलास। अब इसको कवर कर कर स्लो टू मीडियम फ्लेम पर एक घंटे के लिए छोड़ देना है, क्योंकि हम प्रेशर कुकर में नहीं बना रहे हैं, हम वेसल में बना रहे हैं। तो यहाँ पर हमने छोड़ दिया था इसको एक घंटे के लिए। अब चेक कर लेते हैं। ये देखिए, तो यहाँ पर मैं आपको तोड़कर भी दिखाऊंगी। आप देख सकते हैं korma में बस थोड़ा थोड़ा सा पानी रह गया है। यहाँ मैं बोटी तोड़कर दिखाती हूँ आपकी कि गोश्त कैसा गला है। ये देखिए गोश्त भी अच्छे से माशाल्लाह से गल चुका है। तो अब इसी पॉइंट पर हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने प्याज को क्रश कर कर फ्राई कर कर क्रश कर कर रखा हुआ था वो ऐड कर देंगे। तो हमने यहाँ पर प्याज ऐड कर दिए हैं, अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको हमारी दिल्ली से रिलेटेड कोई भी रेसिपी चाहिए तो हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। और अगर यूपी वाली बिरयानी चाहिए तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है, यूपी bade ke gosht की बिरयानी वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है, तो आप देख सकते हैं। तो ये देखिए हमने प्याज डालकर भी इसको एकदम अच्छे से भूना है, बहुत अच्छे से भून लेना है आपको। तो बस अब इसमें gravy के लिए हम पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ मैं एक गिलास पानी ऐड कर रही हूँ, आप जितनी gravy रखना चाहें उतना पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। और अब जो खुशबू वाला हमने पाउडर मसाला बनाया था वो ऐड कर देंगे। और अब ऐड करेंगे वन टीस्पून केवड़ा वाटर।
बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा केवड़ा वाटर इस मसाले से डालने से, मसाले के डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, एकदम देगी स्टाइल खुशबुओं से आपका घर महक जाएगा। तो ये देखिए हमने ऐड कर दिया। अब इसको कवर कर देंगे छः से सात मिनट के लिए स्लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो ये देखिए छः मिनट हो चुके थे गोश्त को पकते हुए स्लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो बस आप देख सकते हैं एकदम दानेदार देगी korma बनकर तैयार हो, हो चुका है। अगर आप आपको इसमें रोगन ज़्यादा लगता है तो आप इसके ऊपर से उतार लीजिए और अलग कर दीजिएगा, बनना ये सही है। तो मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखिए देखने में ही इतना डिलीशियस और इतना फ्लेवरफुल है ये। तो आप देख सकते हैं, आप बनाएंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा और अपने फैमिली मेम्बर्स को भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो यहाँ मैं सर्व करूँगी इसको Tandoori Roti के साथ, जिसकी रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आई बटन में भी मिल जाएगा। तो, तो देखिए, तो यहाँ दिखाती हूँ किस तरह से गोश्त गलकर तैयार हुआ है। तो आप देख सकते हैं गोश्त बहुत अच्छे से गला है और सालन भी बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हुआ है। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।